तो फाइनली दोस्तों, सऊदी वीज़ा Stamping को लेकर बड़ी अपडेट आ चुकी है, जिसका अंदेशा पहले से ही था। ऐसी खबरें पहले ही चल रही थी कि सऊदी वीज़ा Stamping को लेकर कुछ ना कुछ बड़ा बदलाव होने जा रहा है। तो वो बदलाव दोस्तों हो चुका है। सऊदी वीज़ा Stamping अब बंद होने जा रहा है, उसकी जगह पर नया नियम लागू होने जा रहा है। तो क्या है दोस्तों पूरा अपडेट, वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूं। तो ये वीडियो आप बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इसी तरह की हेल्पफुल जानकारी से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो दोस्तों पिछले कुछ दिनों से आप लगातार सुन रहे थे, देख रहे थे कि सऊदी वीज़ा Stamping में इंडिया में जो एम्प्लॉयमेंट वीज़ा होता है, जो वर्क वीज़ा होता है, उसके Stamping में प्रॉब्लम आ रही है। कभी कहा जा रहा था कि वीज़ा Stamping के लिए स्टिकर ख़त्म हो चुका है, उसकी कमी हो चुकी है। कभी कहा जा रहा था कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है जिसकी वजह से वीज़ा Stamping में लेट हो रहा है, ज़्यादा दिन लग रहा है या वीज़ा स्टाम्प नहीं हो पा रहा है। तो अब दोस्तों इसको लेकर बड़ी अपडेट आ चुकी है कि सऊदी का वीज़ा अब आपके पासपोर्ट पर स्टाम्प नहीं होगा। जैसे पहले स्टाम्प होता था, इस तरह से जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपके पासपोर्ट पर जो एक स्टिकर लगता था ग्रीन कलर का, हरे कलर का जो Stamping होता था आपके पासपोर्ट पर, सऊदी का जो एम्प्लॉयमेंट वीज़ा होता था या और अदर कोई वीज़ा होता था जो Stamping होता था, तो अब ये Stamping नहीं होगा। इसको लेकर सर्कुलर जारी कर दिया गया है कि अब सऊदी का वीज़ा Stamping पासपोर्ट पर बंद होने जा रहा है। और इसकी जगह पर दोस्तों अब क्या होगा वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इसकी जगह पर अब आपको एक ए फोर साइज पेपर में जिस पर क्यू आर कोड भी होगा, उस पर आपके वीज़ा के सारे डिटेल्स होंगे, वीज़ा इशू, वीज़ा एक्सपायर, इसके अलावा पैसेंजर का नाम, यानी जो जो भी जिसका वीज़ा होगा उसका नाम, उसके पासपोर्ट का डिटेल्स, सारी चीज़ें उसी ए फोर पेपर पर होंगी। जैसे इमिग्रेशन का डिटेल्स एक पेपर पर होता है, ए फोर पेपर पर, सेम उसी तरह से आपके वीज़ा Stamping का पूरा डिटेल आपके एक ए फोर साइज पेपर पर होगा, उस पर क्यू आर कोड होगा जिसे वेरीफाई किया जाएगा एयरपोर्ट पर, एयरलाइंस की तरफ से, इमिग्रेशन के अधिकारियों की तरफ से और अन्य अधिकारियों की तरफ से। यानी अब आपके पासपोर्ट पर सऊदी अरब का वीज़ा स्टाम्प नहीं होगा, स्टिकर उस पर नहीं लगेगा। ये नियम दोस्तों लागू होने जा रहा है एक मई 2023 से। इसके संबंध में गाका की तरफ से सभी एयरलाइंस को दिशा निर्देश जारी किए जा चुके हैं। ये आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये जो नया नया नियम लागू होने जा रहा है ये सात देशों के लिए होगा, यूएई, मिस्र, जॉर्डन, इंडोनेशिया, फिलीपींस, इंडिया और बांग्लादेश। यानी यहाँ के लोग जब भी वर्क वीज़ा के लिए या फिर विज़िट वीज़ा के लिए, रेसिडेंस वीज़ा के लिए Stamping की जो जो प्रक्रिया होती थी, जो स्टिकर लगता था पासपोर्ट पर, वो अब नहीं लगेगा एक मई 2023 से। उसकी जगह पर अलग से ए फोर साइज पेपर पर Visa के सारे डिटेल्स होंगे, जिस पर एक क्यूआर कोड होगा। उस क्यूआर कोड को आसानी से स्कैन किया जा सकता है एयरपोर्ट पर। आप खुद से भी स्कैन करके सारी डिटेल्स को देख सकते हैं, जान सकते हैं। बहरहाल दोस्तों, ये बड़ी अपडेट सऊदी वीज़ा Stamping को लेकर जो एक मई 2023 से लागू होने जा रहा है। इसके संबंध में दोस्तों आपके जहन में कोई सवाल है तो सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब देने की। इसी तरह की हेल्पफुल जानकारी के लिए दोस्तों, खासतौर पर गल्फ Visa, इंडियन पासपोर्ट और फ्लाइट टिकट बुकिंग से रिलेटेड जानकारी के लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करके जरूर जाएं। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखें, खुश रहें। Good bye.